तो मैं लाइव भी आ चुका हूँ और ऑनलाइन भी पढ़ा रहा हूँ, तो दोनों को दिखाई देगा। वैसे तो जो लोग माइक्रोसॉफ्ट टीम्स पे हैं वो लोग लेफ़्ट करके डायरेक्टली यूट्यूब पे अपने चैनल पे जाएंगे, वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ से भी बहुत स्मूथ चलने वाला है, तो आप वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो। फिर वहाँ पे मैं भी दिखाई दूंगा, क्योंकि अभी यहाँ पे मैं दिखाई नहीं देने वाला। मैंने कैमरा बंद किया और उसका कैमरा चालू किया है। तो <clears throat> देखो अभी शुरू करते हैं। C plus plus, ये कल से मैं तैयार पहले से ही करके रखूँगा उसको। C plus plus में हमें सीखना क्या क्या है, ऑलरेडी मैंने कुछ चीज़ों के बारे में पहले से बात किया हुआ है, लेकिन पता नहीं उसका इसका माइक वहाँ से ही चाहिए तो सब लोग ज्वाइन करो। मैं यहाँ से बंद कर देता हूँ, पता नहीं माइक कौन सा उधर चल रहा है, क्या चल रहा है। ठीक है, तो देखो अभी सबसे पहले यहाँ पे होता क्या है, एक बार मैं मोबाइल पे चेक कर लेता हूँ साउंड आ रहा है कि नहीं, नहीं तो साउंड ही नहीं आएगा तो फ़ायदा क्या होगा। चल रहा है, अभी लाइव तो दिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, चल रहा है। हाँ चलो देखो अभी C plus plus में अभी हमें क्या करना है, इंट्रोडक्शन। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि C plus plus के लिए भी आपको कोड ब्लॉक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है। और फटाफट कुछ बेसिक चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़ तो ये कि कोड ब्लॉक सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड तो कर लोगे आ, इसको यूज़ करने के लिए, जैसे C के लिए आप यूज़ करते थे कोड ब्लॉक्स, वैसे ही C plus plus को यूज़ करने के लिए भी कोड ब्लॉक्स की ही ज़रूरत पड़ने वाली है प्रोग्रामिंग करने के लिए। दूसरी चीज़, C प्रोग्रामिंग को भी जिस कंपनी में बनाया गया था, C plus plus को भी वहीं बनाया गया। मतलब जो लैब थी बेल नाम की, यहाँ पे भी लैब है बेल नाम की, और वो कंपनी है AT&T company का नाम है, और ये कहाँ पे, यूएस में। हाँ, बस बनाने वाले इस बार थे बी जार्न, जार्न स्ट्रोस्ट्रप जिनका नाम है, जिन्होंने बनाया था, और जो ये सी प्रोग्रामिंग थी जिसे डेनिस रिची ने बनाया था, लेकिन इन्होंने स्ट्रोस्ट्रप ने 1979 में बनाया था। सम, कुछ समय के बाद। वैसे ये पीएचडी कर रहे थे 76 7 के आसपास, और इन्होंने कंपनी ज्वाइन की थी जहां पे ये काम भी कर रहे थे, और उसी समय इन्होंने इसको बनाया था। हाँ, इनसे पहले उसी जगह पे कर ही रहे थे ना डेनिस रिची, लेकिन उन्होंने ये देखा बीजान स्ट्रोस्ट्रप ने कि अरे इस लैंग्वेज में थोड़ी सी कुछ कमी लगती है सी लैंग्वेज में, क्यों ना मैं बना दूं और उस कमी को पूरा कर दूं। मैं ऐसा कुछ बनाऊंगा जो सी में ऑलरेडी है उसको छोड़ के कुछ नया बनाता हूं। जैसे कि एक लगता है कि यूनियन की कोई ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। सी प्रोग्रामिंग में ना एक कंसेप्ट है यूनियन नाम की, स्ट्रक्चर एंड यूनियन, तो उस यूनियन को हटा दिया गया है सी प्लस प्लस में, और उसकी जगह पे एक नई कंसेप्ट लाई गई है क्लासेस नाम की। क्लास ये पढ़ने वाले हैं आगे, शुरुआत यहीं से, हमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग ही सीखनी है। सी प्लस प्लस का मतलब ही है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जहां पे ऑब्जेक्ट होंगे हमें उन ऑब्जेक्ट्स पे काम करना होगा, इसीलिए मैं उसे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग बोल रहा हूं। इससे पहले जो हम सीख रहे हो प्रोसीजर, हम प्रोग्राम लिखते हैं प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, हम सी प्रोग्रामिंग पढ़ रहे थे। प्रोसेस रहती है, अल्गोरिदम रहता है, और उस प्रोसेस में प्रोसीजर के हिसाब से एक structure oriented programming C plus plus को बोला जाता है, जहां पे स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट है तो उसको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड समझेंगे ही, वैसे उसको डिटेल में जाएंगे हम समझने। लेकिन जब इन्होंने बी जार ने इसका नाम पहले सी प्लस प्लस नहीं रखा था, सी विथ क्लासेस रखा था। हाँ, लेकिन बाद में इन्होंने क्या किया, बाद में इन्होंने ये सोचा अरे सी विथ क्लासेस हम नाम रख रहे हैं इसका सी प्लस प्लस, तो ये 1984 में उनके दिमाग में आया। क्योंकि क्या होता है, अगर आप एक मेमोरी बनाते हो सी लैंग्वेज में तो आप ऐसे बनाते हो, आप एक सी नाम की मेमोरी बना रहे हो जिसमें आप 40 रख रहे हो, देखो ऐसे ही बनती है ना मेमोरी। लेकिन अगर आपने लिख दिया सी प्लस प्लस, इसका मतलब है 40 का कितना हो गया 41। तो एक अगला वर्जन, सी का एक अगला वर्जन है सी प्लस प्लस, अगला वर्जन, इसीलिए उसके आगे सी प्लस प्लस लगा हुआ है। ऐसा मुझे लगता है वो लोग ऐसा सोच रहे होंगे, सी प्लस प्लस नाम उसका रखा जाए। सी विथ क्लासेस से बाद में सी प्लस प्लस कर दिया गया, 85 में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। इसके बाद इसके ना मेजर अपडेट्स आए सी प्रोग्रामिंग के, सी प्लस प्लस के, मैंने अभी जल्दी में पढ़े थे। एक अपडेट 2011 में आया, फिर उसके तीन साल के बाद 2014 में आया, फिर 2017 में आया, फिर 2021 में आया। ऐसे इसके अपडेट्स। 21 वाला नहीं मैंने पढ़ा, मुझे याद नहीं है। आपको तो 2011 के पहले का सिखाना है मुझे, लेकिन मैं बता रहा हूं कि उसके अपडेट्स कहाँ तक है। तो ये अपडेट्स आए थे उसके, ऐसे अपडेट्स होते रहते हैं हर एक एप्लीकेशन का अपडेट आता है, हर एक सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, कुछ नई इम्प्रूवमेंट्स की जाती है, उसे सुधारा जाता है और कुछ नया किया जाता है। हर एक मोबाइल के नए नए अपडेट्स आते हैं, एक नया वर्जन मोबाइल का आया जिसमें नए फीचर्स ऐड हुए, या फिर मैं ऐसा बोल सकता हूँ नया हार्डवेयर ऐड हुआ, फिंगरप्रिंट सेंसर पहले पीछे की तरफ होता था तो साइड में आया, साइड से देखते देखते डिस्प्ले में आया। अपडेट्स करना ही पड़ेगा। मतलब एक कंपनी लाखों करोड़ों रुपए खर्चा करती है रिसर्च करने के लिए, इसके लिए वो बहुत अपने महंगे मोबाइल बेचती है। लेकिन एक नई कंपनी आती है, वो बोलती है कि हम रिसर्च नहीं करेंगे, हम वेट करेंगे सामने वाले के रिसर्च करने का, जब उसका करके हो जाएगा वही देख के हम भी बना देंगे, हमारा रिसर्च वाला पैसा भी बच जाएगा। इसीलिए वो अपने मोबाइल सस्ते बेच देती है। तो दोनों तरीके की चीज़ें यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। तो अलग अलग कोई टेक्नोलॉजी लाता है, उसका ही देख के उससे रिलेटेड दूसरा कोई बना देता है। तो ऐसे ही तो मार्केट में होता है। हाँ, लेकिन टिके रहना है तो कम से कम उसकी टेक्नोलॉजी तो अडेप्ट करनी पड़ेगी, उसकी भी नहीं करोगे, आपको ये है कि नहीं मैं अपना ही करके दिखाऊंगा, कुछ नया करूंगा, तो फिर वो आप आगे कैसे चल पाओगे। तो इसीलिए हर इसके यूट्यूब भी और गूगल भी ये सोचता है कि हमारा कॉम्पिटिटर कभी कोई ना आए। अभी भी गूगल अपनी ऐड लगाता है, यूट्यूब अपनी ऐड देता है कि हमारा कॉम्पिटिटर कोई आ ना पाए, इंस्टाग्राम ऐड लगा देता है, व्हाट्सएप लगा देता है, अरे टेलीग्राम ज़्यादा चलने लगा तो यूज़र धीरे धीरे समय के साथ अगर व्हाट्सएप को छोड़ के दूसरी जगह जाने लगे तो इनको भी ये होता है, यूट्यूब को भी ऐसा लगता है कि हम इतने तैयार रहेंगे, इतने फीचर्स डालेंगे कि हमारे से लोग दूसरी जगह धीरे धीरे जाने ना लगे। तो इसीलिए अगर इंस्टाग्राम ने रील्स लाया तो हम भी कुछ ऐसी चीज़ लाएं जिसका कुछ नाम रख दें कि लोग हमारे पे वापस आने लगे। आपको कम समय वाला देखना है ना वीडियो, आओ फिर चलो हम दिखाते हैं। तो ये सब चीज़ें ना वो कंपनी का स्ट्रेटेजी होता है कि हमें मार्केट में रहना है। तो इसीलिए आप देखोगे व्हाट्सएप पे कुछ ना कुछ नए फीचर्स ऐड होंगे कि नया वीडियो कॉल का फीचर आ जाएगा, फिर कुछ कम्युनिटी टाइप का आ जाएगा, अगर किसी और ऐप पे वो फीचर है, या फिर ऐसे कुछ ना कुछ तो चल ही रहा है रिसर्च। फेसबुक के बारे में कुछ अलग अपडेट आएंगे, इंस्टाग्राम के कुछ अलग अपडेट्स, हर जगह ऐसे है, मार्केट में ऐसे ही चलता है। और इस तरीके से फिर कौन लाइट वेट है, कौन हैवी वेट है, और किसको बहुत समय लगता है उस ऐप को चलने को, सब चीज़ें मैटर करती है। आपके लिए कोई ऐप पाँच सेकंड में ओपन होता है, कोई एक सेकंड में, तो आप एक वाला यूज़ करने लग जाओगे कुछ समय के बाद, आपके लिए एक एक सेकंड कीमती रहेगा। तो ये सब चीज़ें होती है। जैसे कि अगर मैं आपसे ये बोलूँ कि दो लाख अस्सी हज़ार, मैंने अभी एक वीडियो देखा था उससे मैं बता रहा हूँ कि दो लाख अस्सी हज़ार रुपये, नहीं इतना नहीं, एट्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ आपके अकाउंट में आते हैं, और मैं आपसे ये बोलूँ कि आपको उसे रोज़ खर्चा करना है, एक दिन में ही, नहीं तो ख़त्म हो जाएंगे, तो आप कितना खर्चा करोगे? अगर 86,000 के आसपास पैसा आपके अकाउंट में आ रहा है तो आपको बोला जाए उसे 24 घंटे में खर्चा करना है, नहीं तो उसके बाद चले जाएंगे, फिर अगले दिन आएंगे उतने, फिर अगले दिन उतने आएंगे, तो आप क्या करोगे? उसे ख़त्म करोगे पूरा पूरा? चलो ठीक है, अगर आपके दिमाग में ये चीज़ आती है कि मैं उसे पूरा ख़त्म कर दूंगा, पूरा कुछ भी नहीं छूटेगा, कैसे करना है वो मैं देख लूँगा, बराबर। लेकिन एक दिन में 24 घंटे होते हैं और बहुत सारे मिनट्स होते हैं, और वो सेकंड्स में जब कन्वर्ट होते हैं तो वो 86,000, 87,000 कुछ अप्रॉक्सीमेट होते हैं। लेकिन कभी हम उसे पूरा यूज़ नहीं करते, टाइम पास करते हैं। एक एक समय जो बीत रहा है वो वापस नहीं आने वाला, ध्यान रखना ये चीज़। अभी जो मैं बोल रहा हूँ ये सब गया, अब आगे आगे जा रहे हो, एक एक समय बीत रहा है तो ये वापस नहीं आ रहा है। आप यहाँ यूज़ कर रहे हो, लेकिन उसके बाद आप कहीं एक घंटे सो गए, वो सब वेस्ट हो रहा है। आपको कुछ ना कुछ हर एक समय का यूज़ करना है। मतलब आपके लिए कौन सी चीज़ कीमती, समय सबसे ज़्यादा कीमती, पैसा नहीं। आपने बोला मैं पैसा पूरा यूज़ करूँगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ पैसे से ज़्यादा कीमती आपका समय है जो कभी नहीं आने वाला। अगर किसी की उम्र 70 साल की है, वो अगर 50 पे आ गई तो उसे कितना भी पैसा दे दो, लेकिन वो बोलेगा मुझे नहीं, मुझे 50 के 70 चाहिए, मुझे 20 साल मेरे बढ़ा दो, भले सारे पैसे ले लो। मतलब अगर मैं 50 साल का हूँ तो मेरे 50 में 20 और बढ़ा दो, अगर मैं 50 में जाने वाला हूँ तो 70 कर दो उसे, क्योंकि मेरे लिए फिर करोड़ों रुपए मुझे नहीं चाहिए, बस मुझे और 20 साल जीना है, मेरे लिए समय कीमती है। अभी एक और देखा था मैंने कि एक को फांसी होने वाली थी, उसका जो एक महीना था उसे एक महीना उसे मिला था कि एक महीने में उसकी फांसी होगी। उसने बताया कि वो एक महीना उसके लिए आधे घंटे से भी कम था। उसे ऐसा लगा कि उसने उस एक महीने को एक आधा घंटा जो ज़िंदगी का होता है हम बैठ के बिताते हैं, वो उस एक महीने के बराबर और वो आधा घंटा था। सोचो कितना फ़र्क है। तो जब आपको पता चल जाता है बस अब मैं यहीं तक हूँ, यही मेरा समय है, तब फिर उसकी वैल्यू समझ में आएगी। जब एग्ज़ाम आती है, एक दिन बचता है, तब आपको उसकी वैल्यू समझ में आती है। जब वो एक दिन बीतता है, वैसे तो दिन नहीं बीतते, और जब बीतना शुरू होता है तो आपको फिर समझ में नहीं आता, अरे इतने जल्दी कल एग्ज़ाम है, अरे कितने जल्दी टाइम बीत गया, ऐसे। तो हर चीज़ का अपना अपना समय है। अभी देखो और आगे चलते हैं हम। आ, मुझे आपको ये बताना है कि सॉफ्टवेयर जो है कहाँ गया, कोड ब्लॉक्स, इसको डाउनलोड कैसे करते हैं एक बार बता देता हूँ। सी प्रोग्रामिंग में तो मैं वैसे बताता हूँ, लेकिन यहाँ पे भी एक बार बता देता हूँ कोड ब्लॉक सॉफ्टवेयर को आपको डाउनलोड कैसे करना है। <clears throat> तो आपको सबसे पहले क्या करना है, गूगल पे सर्च करना है। रुको मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ कोड ब्लॉक्स।
डाउनलोड, बस इतना ही सर्च करना। ये मेरे पास तो पूरी लिंक आ गई क्योंकि इससे पहले मैंने ऑलरेडी सर्च किया हुआ है। देखो कोड ब्लॉक्स डाउनलोड, जैसे ही क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पे पहली वेबसाइट आ गई है डाउनलोड कोड ब्लॉक्स, इस पर क्लिक कर दो और यहाँ पे ऑप्शन है डाउनलोड द बाइनरी रिलीज, इस पर क्लिक कर दो। इस पर क्लिक करने के बाद आपको आपसे एक गलती होती है, वो गलती बता रहा हूँ। आपका लैपटॉप कौन सा है पहले तो वो चूज कर लो, विंडोज़ है, लिनक्स है या मैक है। तो लिनक्स और मैक में तो ऑलरेडी सी प्रोग्रामिंग का कंपाइलर होता है पहले से, C प्लस प्लस का भी होता है। लिनक्स वगैरह जो आपके कॉलेज वगैरह में यूज़ करते होंगे ऑपरेटिंग सिस्टम, हम विंडोज़ कर रहे हैं, मेरा विंडोज़ 11 है, लेकिन लिनक्स भी होता है, उसमें पहले से होता है। तो वहाँ नहीं डाउनलोड किया तो भी चलता है, वहाँ डायरेक्टली रन करने के लिए वो स्क्रीन आती है, एडिटर आता है और फिर वो कमांड प्रॉम्प्ट टाइप एक स्क्रीन होती है जहाँ पे आपको टर्मिनल जिसे बोलते हैं, टर्मिनल के अंदर आपको रन करना पड़ता है। वो प्रोसेस इजी है, बस उसमें भी कुछ नहीं है, अभी वो नहीं है मेरे सामने। तो अभी आपको विंडोज़ पे क्लिक करना है, उसके बाद ये चार नंबर वाला डाउनलोड करना है। बहुत सारे बच्चे दूसरा वर्जन डाउनलोड कर देते हैं और बोलते हैं हमारा चल नहीं रहा है। मैं ये समझाता भी हूँ हर बार कि आपको चार नंबर वाला M I N G W setup वाला डाउनलोड करना है। No setup, setup no, non admin और सेटअप ये नहीं करना है। Ming W, M I N G W इसे डाउनलोड करना है, कंपाइलर के साथ डाउनलोड करना है। क्योंकि अगर आप कोई प्रोग्राम लिखते हो फिर तो नोटपैड में भी लिख सकते थे ना, इसको क्यों डाउनलोड कर रहे हो? ये तीनों डाउनलोड कर सकते हो या नोटपैड में लिख सकते हो, एक ही बात है। ये तीनों को डाउनलोड करना और नोटपैड को डाउनलोड करना एक ही बात है। हाँ, लेकिन नोटपैड के पास कंपाइलर नहीं है, कंपाइल करना है ना आपके प्रोग्राम को, आपने जो प्रोग्राम बनाया है उसका ऐप बनाना है, प्रोग्राम को कंपाइल करके एक नई फाइल बनानी है जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम समझ पाए विंडोज 11, उसके लिए बनानी है। तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा ना, कंपाइल करना पड़ेगा। तो कंपाइलर ही नहीं है तो उस ऐप का क्या फायदा, इसीलिए इस पर क्लिक करो, डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड स्टार्ट, देखो क्लिक ही कर देता हूं मैं, आपको दिखाता हूं। और ये नेट के हिसाब से डाउनलोड अपने आप चालू हो जाएगा। वो देखो हो गया, यहाँ पे हो रहा है। मैं भी इसे रोक देता हूँ, मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, जाने दो, इसको क्लोज कर देता हूँ। अरे नहीं, स्ट्रिपिंग भी चल रही है ना, ठीक है छोड़ दो उसे। हाँ, डाउनलोड होने के बाद देखो क्या होगा, दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे एक एप्लीकेशन इस तरीके से दिखाई देगा, कोड ब्लॉक्स नाम का। इसे ओपन करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो ये एप्लीकेशन है, यहाँ पे एक ऑप्शन है फाइल, यहाँ पे एक ऑप्शन है न्यू, यहाँ पे एक ऑप्शन है एम्प्टी फाइल, यहाँ पे ऑप्शन है फाइल सेव फाइल एज।
और आपको एक नई फाइल बनानी है तो मैं इसे डेस्कटॉप पे अभी आज के दिन रख देता हूँ। अगले लेक्चर कल मैं साढ़े नौ बजे जब शुरू करूँगा नाइन फोर्टी को अपना क्लास, तो उस समय क्या करूँगा कि एक फ़ोल्डर बना दूंगा जहाँ पे मैं अपने सारे प्रोग्राम सेव करूँगा। अगर आपको पूरा कोर्स पूरा हो जाता है उसके बाद प्रोग्राम चाहिए तो आप मुझसे ले सकते हो, या तो आप CoDing Seekho ऐप डाउनलोड कर लो प्ले स्टोर से और वहाँ पे डाउनलोड कर लो, वहाँ रेडी रखे हुए पिछले बैच के, सेम ही तो है। एक्स की जगह मेमोरी का नाम वाई रख देने से क्या फ़र्क पड़ता है, प्रोग्राम तो एक ही लिखूंगा। मुझे थोड़ी याद है हर एक प्रोग्राम में मैंने मेमोरीज के नाम क्या रखे थे, एक्स वाई जेड या ए बी सी, लेकिन उससे थोड़ी कोई फ़र्क पड़ता है। तो आप वहाँ से भी कर सकते हो। तो यहाँ पे सेव एज करता हूँ इस यहाँ पे, और डेस्कटॉप किधर है, इधर है डेस्कटॉप, यहाँ पे इसका नाम रख देता हूँ Rohit dot C P P. File का नाम तो कुछ भी हो सकता है, रोहित रखो या रोशनी रखो। ये देखो यहाँ पे रोहित नाम की एक फाइल बन चुकी है, ये देख सकते हो यहाँ पे। और इसके बाद अब प्रोग्राम लिखना, मैं आपको बता देता हूँ C प्लस प्लस के कुछ नियम हैं। नियम पहला ये है, एनसी ने नियम बनाए हुए हैं, अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट। उनका पहला नियम ये है कि सी प्रोग्रामिंग में हेडर फाइल्स को लिखना कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। लेकिन C प्लस प्लस में कंपलसरी है। और पहली हेडर फाइल का नाम है हैश इंक्लूड आई ओ स्ट्रीम। लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूँ, 2011 से पहले का जो समय था उस समय इस हेडर फाइल का नाम हुआ करता था I O stream dot H, sorry उन्नीस सौ अट्ठानवे के पहले का समय। लेकिन वो जो टर्बो सी सॉफ्टवेयर आप यूज किए हो क्या पहले, वो एक ब्लू स्क्रीन वाला एक सॉफ्टवेयर और आता है टर्बो सी नाम का। हाँ, ये सॉफ्टवेयर काफी पुराना है, बहुत पुराना है। यहाँ पे डॉट एच वाला ही फाइल लिखना पड़ेगा, हेडर फाइल, क्योंकि उसके पास जो लाइब्रेरी फाइल है ना उसमें आई ओ स्ट्रीम डॉट एच है, अभी बदल गई, ध्यान रखना। पहले की फाइल का नाम आई ओ स्ट्रीम डॉट एच था और अभी का आई ओ स्ट्रीम है, बस एक ही फाइल में चेंज हुआ है, बाकी दूसरा कोई चेंज नहीं है। एक और फाइल है दूसरी, कोनियो डॉट एच। आप अपने प्रोग्राम में गेट सी एच भी लिखने वाले हो, गेट सी एच तो हम लिखते हैं सी प्रोग्रामिंग में भी वैसे ही। और उसके बाद आप लिखने वाले हो मेन फंक्शन, मेन फंक्शन भी लिखता हूँ यहाँ पे, करली ब्रैकेट स्टार्ट। ये बता रहा हूँ ना, अभी उस पर भी आता हूँ। हाँ, जैसे कि तुम बोल रहे हो कि यहाँ पे using name space S T D भी आ, हमें लिखना है। हाँ, एक नई कंसेप्ट ऐड हुई है आईओ स्ट्रीम नाम की। जब नई फाइल बनी, पहले क्या नाम था, आईओ स्ट्रीम डॉट एच। जब आईओ स्ट्रीम डॉट एच जो थी तो उसके अंदर, ये देखो यहां लिखता हूं आईओ स्ट्रीम डॉट एच पहले हुआ करती थी, बराबर। जब आई आईओ स्ट्रीम, ये फाइल है पुरानी, इसके अंदर सी इन के बारे में बताया हुआ है, सी आउट के बारे में बताया हुआ है। आप प्रोग्राम में ये लिखने वाले हो, इसके लिए मैं बोल रहा हूँ, इनके बारे में बताया हुआ है, सी इन सी आउट के बारे में।
ओके, लेकिन जब नई बनाई गई तो इन्होंने क्या किया पता है? नया जब बनाया गया, इन्होंने एक नेम स्पेस बनाया एसटीडी नाम का। नेम स्पेस ना, ये जो कंसेप्ट थी ना, ये पहले थी ही नहीं, बाद में आई। नेम स्पेस एसटीडी और इसके करली ब्रैकेट्स के अंदर सी इन और सी आउट के बारे में बताया ये लोगों ने। प्रोटेक्ट कर दिया, छुपा दिया, अंदर डाल दिया, किसके? एसटीडी नाम के नेम स्पेस के अंदर। और पहले डायरेक्ट था। तो पहले हमें ना अभी, लेकिन अब अब क्या होता है कि अगर आपको नेम स्पेस के अंदर के हिस्से को यूज करना है ना, तो प्रोग्राम में लिखना पड़ता है यूजिंग, उसके आगे नेम स्पेस कौन सा, उसका नाम बताओ, उसका नाम है एसटीडी, एसटीडी और सेमीकोलन, ये लिखना पड़ता है। पहले नहीं था, पहले सिर्फ iostream dot H, conio dot H, बात खत्म पहले। अब क्या हो गया, यूजिंग नेम स्पेस एसटीडी हो गया, लिखना पड़ रहा है क्योंकि सी इन सी आउट को अगर यूज करना है तो ही लिखना। अगर आप अपने प्रोग्राम में C in C out use नहीं करना चाहते ना, तो नेम स्पेस को यूज करने की कोई जरूरत नहीं। लेकिन, लेकिन आज तक ऐसा कोई प्रोग्राम हमने बनाया ही नहीं जिसमें सी आउट ना यूज करे। कुछ प्रिंट तो कराना पड़ेगा ना, प्रिंटफ यूज करते हो कि नहीं हेलो प्रिंट कराने के लिए? पहला प्रोग्राम बनाना है तो भी हम प्रिंटफ लिखते थे सी प्रोग्रामिंग में। उसी तरीके से C प्लस प्लस के पहले प्रोग्राम में भी तो हम सी आउट लिखेंगे। तो आपको यहाँ पे यूजिंग लिखना पड़ेगा। यूजिंग एक कीवर्ड होता है, नेम स्पेस भी कीवर्ड है, एसटीडी वो नेम स्पेस का नाम है। C प्लस प्लस में टोटल 48 कीवर्ड्स हैं। कीवर्ड्स का मतलब होता है रिजर्व वर्ड्स। ये वर्ड्स रिजर्व करके रखे हुए हैं। सी प्रोग्रामिंग में थर्टी टू रिजर्व वर्ड्स हैं। जैसे कि मैं कुछ नाम बताता हूँ, for, if, else, while, do, उसके बाद आप break, continue, switch, case, static वगैरह जितने भी इंट, कैर, फ्लोट, ये सब कीवर्ड्स ही हैं, रिजर्व वर्ड्स हैं। आप uh, ये रिजर्व वर्ड्स को किसी और काम के लिए यूज नहीं कर सकते। जैसे मेमोरी का नाम आप कभी फॉर नहीं रख सकते, इंट एक्स रख सकते हो, इंट फॉर नहीं रख सकते। फॉर का काम फॉर लूप की जगह पे ही होगा, उसका काम कहीं और नहीं होगा और रिजर्व है। तो कुछ वर्ड्स रिजर्व कर लिए, बस हो गया, उसको आप फिर और कोई यूज नहीं कर सकता ना। जैसे आप टिकट्स रिजर्व कर देते हो तो उतनी सीट आपकी है, वो आप ही यूज करोगे, दूसरा कोई यूज नहीं करेगा। रिजर्व नहीं है तो कोई भी यूज कर सकता है, जिसे मिले वो यूज करे। मेमोरी बना दी, मेमोरी बन गई, उसके काम का हो गया, फिर दूसरा नहीं कर पाएगा क्योंकि कोई और बैठ चुका है उस सीट पे, तो दूसरा कोई उस पर थोड़ी उसके ऊपर बैठेगा जाके। तो वो चीज है, वैसे ही है। अब इसके बाद यहां पे भी है, अगर मैं सबसे पहले लिखूं सी आउट और उसके बाद लिखता हूं यहां पे सबसे पहले हेलो, सेमी कोलन। इसको रन कराते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन है बिल्ड, अच्छा गेट सी एच भी लिख दो प्रोग्राम के एंड में, प्रोग्राम काफी अच्छा दिखता है। अभी देखो कैसा दिखेगा रन करने के बाद, और देखो कैसा दिख रहा है, हेलो, और ये दो लाइन एक्स्ट्रा मुझे दिखाई दे रही है, लेकिन मैं चाहता हूँ ये लाइन ना दिखाई दे। प्रोग्राम एंड होने पे दिखती है ये लाइन, प्रोग्राम एंड मत होने दो तब नहीं दिखेगी ना। कोई चीज बंद होने के बाद दिखती है, उसको बंद ही मत होने दो तो क्यों दिखेगी, तो बंद नहीं होने देना है क्या, तो गेट सी एच लिख दो। गेट सी एच प्रोग्राम खत्म नहीं होने देता, उसकी एक अच्छी आदत है कि वो प्रोग्राम को ख़त्म नहीं होने देने वाला। जैसे कि मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, ये देखो सबसे पहले हेलो दिख रहा है, उसके बाद प्रोग्राम खत्म नहीं होने दे रहा है गेट सी एच। क्यों? गेट सी एच का काम है कंपाइलर जब एक एक लाइन चलाते चलाते नीचे आता है तो उसे रोक लेना, उसे पकड़ लेना, उसे नीचे नहीं जाने देना कि मैं तुम्हें नीचे नहीं जाने दूंगा, ग्यारह नंबर की लाइन पे नहीं जाने देने वाला, तुम चले गए वहां पे तो प्रोग्राम खत्म होगा और आउटपुट स्क्रीन पे दो लाइन्स दिखाई देंगी एक्स्ट्रा, प्रोसेस टर्मिनेटेड वगैरह, press any key to continue वगैरह दिखाई देगा। तो मैं नहीं चाहता वो दिखाई दे। हाँ, लेकिन अगर चाहते हो आप वो भी देखना, प्रोग्राम एंड करना चाहते हो तो आप दबा सकते हो। गेट सी एच का मतलब ही है गेट कैरेक्टर। जब तक कोई कैरेक्टर नहीं मिलता मैं कंपाइलर को नीचे नहीं जाने दूंगा, ऐसा गेट सी एच बोल रहा है। कोई कैरेक्टर दे दूं उसे, डब्ल्यू, ये देखो दे दिया। लेकिन अगर गेट सी एच आप स्टार्टिंग में ही लिख देते इधर, तो इसके ही नीचे नहीं जाने देता, हेलो भी नहीं दिखता स्क्रीन पे। तो ये काम है गेट सी एच का। बस प्रोग्राम अच्छा दिखे इसलिए मैं लिख रहा हूं और उसकी कोई जरूरत नहीं है। आप कभी नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, मुझे लगता है कि प्रोग्राम मुझे अच्छा दिखना चाहिए इसलिए मैं लिखता हूं, आप नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। हेलो के बाद आपको बाय प्रिंट कराना है तो आप इसके अंदर भी बाय लिख सकते हो, या तो अलग से बाय लिखना है तो ऐसे नहीं चलेगा। आप बोलोगे क्या ऐसे डबल कोट्स लगा के भी बाय लिख सकते हो क्या? नहीं, या तो इसके अंदर लिखो या तो एक बार इंसर्शन ऑपरेटर फिर लगाओ। इसको इंसर्शन ऑपरेटर बोलते हैं। <clears throat> ये जो है इंसर्शन ऑपरेटर पहले डेटा के लिए, इंसर्शन ऑपरेटर दूसरा डेटा। अगर डेटा बदल गया फ्यूचर में तो आप इस इंसर्शन ऑपरेटर को यूज कर सकते हो, ध्यान में रखना। ये इंसर्शन ऑपरेटर है। या आउटपुट स्क्रीन पे अगर आपको कुछ इंसर्ट कराना है तो आप इसी इंसर्शन ऑपरेटर को यूज करते हो। <clears throat> जैसे कि मैं आपको रन करा के दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ पे एक ऑप्शन है बिल्ड और यहाँ पे एक ऑप्शन है रन। तो जैसे ही मैं इसे रन करूंगा आप देख सकते हो हेलो और बाय मुझे दिखाई दे रहा है। मैं चाहता तो एक साथ भी चला सकता था। अगर आपको लगता है बाय नई लाइन पे क्यों नहीं दिख रहा है, आप चाहते हो नई लाइन पे दिखे, तो एक वेरिएबल है एंड एल नाम का, आपको इसको यूज करना पड़ेगा। एंड एल नाम है उसका, एंड लाइन। अब देखो कैसा दिखेगा, लाइन बदल गई, हेलो के बाद लाइन बदली। हाँ, लेकिन अगर आपने एंड एल यहां ना लिखा होता, यहां लिखा होता तो गलत है। हेलो एंड एल ये एज it is print हो जाएगा और बाय उसके आगे प्रिंट हो जाएगा। ये देखो हेलो एंड एल। आपको लगता है एंड एल एक मेमोरी का नाम है ना, तो उसको डबल कोट्स के बाहर लिखो।
हाँ, आप बैक स्लैश एन लिख सकते हो, बैक स्लैश एन भी लाइन को बदलता है। आप चाहो तो बैक स्लैश एन से भी लाइन बदल सकते हो, जो सी प्रोग्रामिंग में यूज़ किया जाता है वो वाला। C प्लस प्लस में एक नया आया हुआ है एंड एल, उसको आप यूज़ कर सकते हो। बैक स्लैश एन को दबाने के लिए ज़्यादा समय लगता है एंड एल के मुकाबले। एंड एल में चार बटन दबाने, ई एन डी एल, और बैक स्लैश एन में ज़्यादा बटन है। आप बोलोगे दो ही, नहीं, शिफ्ट दबाना पड़ेगा। आप खुद करोगे, डबल कोट्स लगाने पड़ते हैं उसके लिए, तो उसमें ज़्यादा समय जाता है। आप करके देख लेना। तो शिफ्ट नहीं भी दबा रहे हो, लेकिन जब आप उसको सेपरेटली लिखते हो ऐसे, तो क्या करते हो, शिफ्ट दबा के पहला कोट, फिर स्लैश, फिर एन, फिर शिफ्ट दबा के दूसरा कोट, शिफ्ट दूसरा कोट दो, शिफ्ट पहला कोट दो, चार, और अंदर के दो, छह बटन्स हो गए देखा जाए तो। तो बटन्स का खेल नहीं है ये, तो मैं जस्ट एक दिन सोच रहा था तो मैंने आपको बता दिया। अब देखो आगे जाते हैं। इसके बाद अगर आपने कोई मेमोरी बनाई हुई है एक्स नाम की, और आपने उस एक्स नाम की मेमोरी को प्रिंट कराने की कोशिश की, आप बोलोगे उसमें कुछ रखा नहीं है तो उसको डायरेक्ट प्रिंट कराया जा सकता है। हाँ, वो गार्बेज वैल्यू प्रिंट करेगा, उसके अंदर अपने आप कोई ना कोई वैल्यू आ जाएगी। जीरो दिख रहा है, ऐसा ज़रूरी नहीं जीरो ही होगा, कुछ भी हो सकता है। जैसे कि मैं तीन मेमोरीज बनाता हूँ, तीनों को प्रिंट कराएंगे एक्स वाई जेड। हाँ, लेकिन अगर आपने ऐसा लिखा होता तो x as it is print हो जाता। अगर आप चाहते हो एक्स के अंदर की वैल्यू प्रिंट हो तो आपको बिना डबल कोट्स लगाए लगाना है। मतलब यहाँ पे ना परसेंट डी होता है, परसेंट एफ होता है, परसेंट सी वाला सिस्टम है, कुछ नहीं है। डायरेक्ट जो प्रिंट करना है, किसी मेमोरी के अंदर के कंटेंट को प्रिंट कराना है तो डबल कोट्स हटा दो, और एज it is उस कंटेंट को प्रिंट करना है तो डबल कोट्स लगा के प्रिंट करा लो। एक्स को प्रिंट कराना है डबल ये वाई को प्रिंट कराना है इंसर्शन ऑपरेटर, और इंसर्शन ऑपरेटर जेड को भी कराना है। आप ऐसा नहीं लिख सकते थे एक्स वाई जेड, ये पूरा का पूरा एक माना जाएगा, एक मेमोरी का नाम माना जाएगा एक्स वाई जेड, ये पूरा एक है, इसीलिए ऐसा नहीं चलेगा। एक्स सेपरेट है, वाई सेपरेट है। अभी रन करते हैं तो देख सकते हो जीरो आया पहले, एक्स की वैल्यू जीरो आई है, वाई की शायद सिक्सटीन हो सकती है या तो वन हो सकती है, और जेड की सिक्सटी हो सकती है या तो जीरो हो सकती है, नहीं पता क्या हो सकती, कुछ भी हो सकती है। सेपरेटली चेक करोगे तो पता चलेगा। लेकिन हमने आज तक कभी ऐसा किया ही नहीं, किसी में कुछ रखा ही नहीं और प्रिंट कराया, ऐसा हमने कभी नहीं किया। हमें हमेशा मेमोरीज में कुछ ना कुछ रखना चाहिए, जैसे कि इलेवन, जैसे कि ट्वेल्व और जैसे कि थर्टीन, कुछ भी। और अब अगर रन करोगे, एफ नाइन दबाओगे तो देखो इलेवन ट्वेल्व थर्टीन आ गए, देख रहे हो। उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से। तो अगर आपको लगता है नहीं इलेवन के बाद लाइन बदले तो आप यहाँ लिख सकते हो ना, क्या स्पेस देना है क्या आप, स्पेस ऐसा नहीं चलता। यहाँ पे इंसर्शन ऑपरेटर स्पेस, उसके बाद वाई, फिर इंसर्शन ऑपरेटर स्पेस, समझे? ऐसा करना पड़ेगा आपको। ये इंसर्शन ऑपरेटर क्या प्रिंट कराएगा, कौन बताएगा? तुम बताओ। इलेवन, उसके बाद स्पेस दिखेगा। ये वाई, ये इंसर्शन ऑपरेटर क्या प्रिंट करेगा? ट्वेल्व प्रिंट करेगा और फिर स्पेस प्रिंट करेगा ये वाला इंसर्शन ऑपरेटर। और जेड के बाद तो जरूरत ही नहीं है। देखते हैं चला के एफ नाइन प्रेस करके, तो ये देख सकते हो इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, और ये जो ब्लिंकिंग हो रही है गेट सी एच पे वो एकदम बाजू में हो रही है। अगर आपने एक और स्पेस दिया होता तो इधर ब्लिंकिंग होती थोड़ी आगे, तो उससे ही हमें पता चल जाता कि ये स्पेस भी दिख रहा है। देखो अभी ब्लिंकिंग देखो किधर होगी, देख रहे हो थोड़ी आगे हो रही है। तो वो तो लास्ट है ना, उसके आगे लिखने की कोई ज़रूरत भी नहीं थी मुझे। हाँ मैं चाहता तो x plus y plus z लिख सकता था, मतलब अगर मैं इस लाइन को नहीं लिखना चाहता तो मैं ये कमेंट दे दिया मैंने, इस लाइन को अब कोई रीड नहीं कर सकता। C out x plus y plus z लिख सकते हो आप। थर्टी सिक्स आया, सही है। हाँ उसकी जो भी एडिशन होगी वो आया होगा, थर्टी सिक्स हो गई होगी। तो आप ऐसा भी बोल सकते हो कि सबको सेपरेट भी प्रिंट कराया जा सकता है, लेकिन फिर सी आउट पूरा लिखना पड़ेगा। सेमी कोलन लग गया तो सी आउट पूरा लिखना पड़ेगा, समझ रहे हो? ऐसा नहीं कि यहाँ पे सी आउट नहीं लिखोगे डायरेक्ट तो भी चल जाएगा, नहीं, सेमी कोलन लगाए हो ना तो सी आउट लिखना पड़ेगा फिर से कि इस बार प्रिंट कराना है वाई को, इस बार प्रिंट कराना है। क्या लगता है लाइन बदल जाएगी सबकी प्रिंट करते समय? नहीं बदलेगी, सब एक साथ दिखेगा। इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, लाइन नहीं बदली। क्यों? क्योंकि सी आउट सिर्फ प्रिंट कराता, लाइन नहीं चेंज करवाता पाइथन जैसा। पाइथन में प्रिंट जो होता है ना, प्रिंट करा के लाइन भी चेंज करवा देता है। और जावा भी अच्छा है, system dot out dot print L N जो है, कुछ लिखते हो ना तो प्रिंट करा के लाइन भी बदलवा देता है। वो लोग वहां पे कुछ है सिस्टम, अगर आप चाहते हो लाइन नहीं बदलना तो वहां पे ऐसा है कि आप चेंज कर सकते हो, लाइन नहीं बदलेगी। तो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे हमें लाइन बदलवाना है तो एंड एल भी लिख सकते हो, लाइन बदलवाना है तो एंड एल भी लिख सकते हो, लाइन बदलवाना है तो एंड एल भी लिख सकते हो, ऐसे हो गया। लेकिन अगर आपको कीबोर्ड से एंटर करवाना है, बहुत आसान है, देख लो कैसे। अगर आपके ये तो चलो इसको कमेंट दे दूं क्या पूरे इसको, स्लैश स्टार, मैं पढ़ाते समय थोड़ा सा कंसीडर कर रहा हूं कि आपको थोड़ी थोड़ी सी प्रोग्रामिंग आती है।
नहीं तो फिर पढ़ाया नहीं जा सकता। पहली बात तो सी प्रोग्रामिंग थोड़ी बहुत आनी ही चाहिए, क्योंकि मैं इतना स्लो पढ़ाने को पढ़ा सकता हूँ, लेकिन फिर हमें दो की जगह चार महीना लग जाएगा, क्योंकि अगर मैं ये सोच के पढ़ाऊँ आपको सी प्रोग्रामिंग नहीं आती तो, तो मुझे चार महीने में मुझे C प्लस प्लस पूरा करना पड़ेगा और इतना समय नहीं हमारे पास। इसके लिए सी प्रोग्रामिंग हम सीख लेते हैं और उसके बाद C प्लस प्लस शुरू करते हैं। आधा भी हुआ तो शुरुआत तो की जा सकती है, आगे आगे C प्लस प्लस में जाएंगे, वैसे आगे आगे सी में भी तो जाएंगे ना, तो दोनों चीज़ें हो जाएंगी हमारी। आगे आगे ही लगने वाला है C प्लस प्लस में सी, तो फिर आगे आगे जैसे जैसे जाएंगे वो भी कवर हो जाएगा। एक चीज़ और बतानी, अगर आपने लिख दिया यहाँ पे सी आउट और पहला मैसेज स्क्रीन पे एंटर अ नंबर और इसको रन किया, नीचे कुछ नहीं लिखा है, ध्यान रखना, गेट सी एच है डायरेक्ट, दूसरी लाइन पहली ये और आखिरी गेट सी एच, दूसरी गेट सी एच है। देखो बीच में कुछ नहीं, सारा कमेंट दिया हुआ है। इसको नीचे कर देता, आप इसको देखो ही मत। और अभी इसको रन करूँ, देखो एफ नाइन दबाया, एक लाइन लिखा है। इस समय जो ब्लिंक हो रहा है ना, ये गेट सी एच पे हो रहा है। क्यों? पहला C out enter a number print हुआ और गेट सी एच पे रुका हुआ है, वही ब्लिंक हो रहा है। कोई की प्रेस कर दो, खत्म हो गया। लेकिन आपको एंटर करने का मौका कब मिलेगा, आप कीबोर्ड से कब एंटर करवा पाओगे? जब आप अपने प्रोग्राम में सी इन लिखोगे। एंटर करने का मौका गेट सी एच भी देता है आपको, लेकिन वो एक कैरेक्टर देता है बस और वो बंद हो जाता है, वो कुछ स्टोर करके उसको रखता भी नहीं। लेकिन सी इन जो है एंटर करने का मौका भी देगा आपको, और ऊपर से आप जो कीबोर्ड से एंटर करोगे आप उसको किसी भी मेमोरी में संभाल के रख सकते हो। देखो सी इन, उसके बाद ये जो ऑपरेटर, इसको क्या बोलते हैं पता है? एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर। ये जो ऑपरेटर, ये इंसर्शन, आउटपुट स्क्रीन पे अगर कुछ इंसर्ट करवाना है, मैं अभी पूछूंगा इंसर्शन ऑपरेटर क्या है, कौन सा है, और एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर कौन सा है। हम इंसर्शन सी इन में यूज करते हैं या सी आउट में, तुम बताओ। सी इन में इंसर्शन यूज करते हैं। तो कैसे याद रख लेते हो इतनी देर तक तुम लोग? मुझे एक बात बताओ, इंसर्शन आउटपुट स्क्रीन पे अगर कुछ इंसर्शन करना है, इंसर्शन ऑपरेटर सी आउट में होता है, सी आउट के आगे इंसर्शन ऑपरेटर है। अभी मैं और भी पूछूंगा, और पूछूंगा तो आपको भी नहीं आएगा, किसको भी नहीं आ सकता है कोई भी सवाल, जब तक आप उस चीज को ध्यान से सुनोगे नहीं, नहीं तब तक याद नहीं आएगा। अभी मैं सी इन, उसके बाद यहां पे लिख रहा हूं कौन सा ऑपरेटर, एक्सट्रैक्शन, जो एक्सट्रैक्ट करता है, एक्सट्रैक्ट करा के किसी मेमोरी में हम रखवा देंगे उसे कीबोर्ड से एंटर करके। चलो रखवा देते हैं एक्स नाम की मेमोरी में, लेकिन आप बोलोगे कि आपने एक्स नाम की मेमोरी बनाई ही नहीं तो एक्स में रखवा कैसे रहे हो? रुको एक मेमोरी बना देता हूं। आप बोलोगे मेमोरी बनाना है क्या, रुको इधर बनाते हैं। ऐसा चलता क्या?
मेमोरी बाद में नहीं बनेगी, पहले बनेगी। तो पहले मेमोरी बनाओगे तब उसमें कुछ रखोगे, रखोगे और मेमोरी बनाओगे ऐसा तो होता नहीं है। इसलिए आपको लाइंस कौन सी लिखनी है वो भी मालूम होना चाहिए। उसके बाद अब रन करता हूं, देखो आप मुझे बता सकते हो ये जो रन हुआ है इस समय कितने नंबर की लाइन चल रही है? एट चल रही है, एट। सिक्स चली मेमोरी बनी, सेवन चली एंटर अ नंबर दिखा, एट नंबर की लाइन ने कंपाइलर को रोका हुआ है। सीन भी रोकता है, जैसे गेट सी एच रोकता है। और सीन ये बोल रहा है कि मैं कंपाइलर को नीचे जाने दूंगा एक शर्त पे, आप कोई नंबर एंटर करो। क्यों कैरेक्टर नहीं कर सकते हो, आपने दबा दिया, लेकिन वो किसकी उम्मीद कर रहा है? नंबर की, क्योंकि आपकी मेमोरी इंट टाइप की है। आप कर दोगे तो ऐसा तो है नहीं कि आप आपके हाथ में है ना, वो जो बोले आप वो ना करो तो, लेकिन वो तो गलत हो जाएगा ना। मैं नंबर ही करता हूँ, चलो नंबर एंटर कर दिया। अब वो ये कैसे समझेगा कि यूजर बस यूजर का हो गया? वो ये भी तो सोच सकता है सीन कि शायद यूजर और सोच रहा है और नंबर एंटर करने वाला हो। किया ना एक और, अभी भी वो यही सोच रहा है, लेकिन वो नीचे कब जाएगा, कब छोड़ेगा कंपाइलर को? जब आप एंटर बटन दबाते हो। जब तक एंटर बटन दबता नहीं, एक बफर होता है, मैं और डिटेल में जाऊंगा आगे कि कीबोर्ड से हम जो एंटर करते हैं ना, पहले वो बफर में जाता है। आपने वन प्रेस किया, बफर में ना एक एक ब्लॉक है, पहला, फिर दूसरा आपने रखा फोर, फिर तीसरा फाइव रखा और वन रखा। फिर आपने जैसे ही एंटर रखा बफर में एंटर आया। सीन आता है बफर से मांगने, कीबोर्ड से नहीं बफर से। बफर वेट करता रहता है कब एंटर बटन आ जाएगा ताकि मैं वहां से निकाल लूं। जैसे ही एंटर बटन स्टोर होगा वो खींच लेता है वो डेटा और रखवा देता है एक्स नाम की मेमोरी में। समझ रहे हो? बीच में बफर है, इधर कीबोर्ड है, इधर सी इन है। तो आपने जो एंटर किया बफर में गया और ये उधर से निकाल रहा है, ऐसा हो रहा है वो। इंटरनली बता दूंगा बाद में और अच्छे से। तो जैसे ही एंटर किया, अब ये कहां ब्लिंक हो रहा है? गेट सी एच पे हो रहा है ये। हाँ, लेकिन अगर मैंने दो बार सी इन लिखा होता तो दो नंबर एंटर करवाने पड़ते। ये देखो, भले एंटर ओनली वन नंबर अगर आप लिखोगे, ये देखो, लेकिन आपको दो नंबर एंटर करना पड़ेगा क्योंकि आपने क्या किया है, दो बार लिखा हुआ है। तो आपको यहाँ लिखना पड़ेगा पहला नंबर इलेवन, दूसरा नंबर ट्वेंटी टू, हो गया, दो नंबर एंटर कर पाए आप। लेकिन एंटर ओनली वन नंबर लिखा था। मैसेज देने को तो एंटर वन थाउजेंड नंबर भी दे सकते हो, इसका ये मतलब थोड़ी है कि आप वन थाउजेंड नंबर एंटर करने लग जाओगे। सीन कितनी बार लिखते हो वो मैटर करता है। वैसे ही सी प्रोग्रामिंग में भी स्कैनएफ मैटर करता है, कितनी बार लिखते हो।
स्कैन एफ एक बार लिखोगे तो एक नंबर, दो बार लिखोगे तो दो नंबर एंटर कर पाओगे, तीन बार लिखोगे तो तीन नंबर एंटर कर पाओगे, चार बार चार, सौ बार सौ नंबर एंटर कर पाओगे। लेकिन सौ बार तो बहुत समय लग जाएगा, इसीलिए फॉर लूप लगा लेंगे। फॉर लूप का काम होता है किसी भी एक लाइन को बार बार चलाना, तो हम उसे फॉर लूप में लिख देंगे। वो एक लाइन को सौ बार चला देगा, वो एक लाइन को आप बोलोगे पचास बार, पचास लिख दोगे पचास बार चला देगा। इसीलिए फॉर लूप को यूज़ किया जाता है, अपना समय हम बचा लेते हैं, किसी भी चीज़ को रिपीट रिपीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो अच्छा है फॉर लूप यहाँ पे भी होता है, सब यहाँ पे है, if else while loop for loop जो सी में था वो सब है। सी की हर एक चीज़ ये सपोर्ट करता है C प्लस प्लस, बस प्रिंटफ की जगह तीन सी आउट और स्कैनएफ की जगह सी इन, बस बाकी सबसे। अभी दो नंबर, तो आप यहाँ लिख दो एंटर टू नंबर्स, अब ठीक है। लेकिन आप दो नंबर्स तो एंटर कर लोगे, लेकिन आपने जो रखा वो सच में एक्स में ही गया और सच में वाई में ही गया क्या? प्रूफ चाहिए मुझे, तो फिर से प्रिंट करा दो, C out entered numbers are, वहां गया एंटर्ड नंबर्स are, colon लगा दिया और सेमी कोलन। हाँ लेकिन क्या क्या किसके किसके अंदर का कंटेंट प्रिंट कराना है, एक्स और वाई का, तो एक्स स्पेस, अरे स्पेस वाई। अब देखते हैं कैसा दिखाई देता है, इसे रन करते हैं, नहीं दिख रहा वो एंटर्ड नंबर्स are. अभी पहले तो कितने नंबर की लाइन चल रही है, एट नंबर की, इलेवन, दूसरा अभी कितने नंबर की चल रही है, नाइन, अब नहीं गेट सी एच चल रहा है अभी, इलेवन चल के हो गया, गेट सी एच पे रुका हुआ है कंपाइलर। इस समय जो ब्लिंक हो रहा है ना, ये गेट सी एच पे हो रहा है, क्योंकि सिर्फ सी इन रोकता है कंपाइलर को या तो गेट सी एच, दो लोग सी इन एंटर करवाने के लिए रोक रहा है। देखो एंटर्ड नंबर आर दिख रहा है। एडिशन करवा दूं क्या उनकी? आप सी इन ऐसा भी लिख सकते हो, चलता है। अरे ये वाला जो एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर है किधर गया, ये ये इस एक्स के काम आएगा, ये एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर इस वाई के आएगा, चलता है ना ऐसा भी। एंटर टू नंबर्स, दो नंबर रखे, एक काम करो ऐसा कर दो, एडिशन आ जाएगा, एंटर्ड नंबर्स are नहीं, एडिशन is बोल दो। अरे ये दो नंबर्स की एडिशन हो गई, ये तो प्रोग्राम ही बदल गया पूरा। एडिशन is, अभी रन करूं, पहला नंबर ट्वेल्व, दूसरा नंबर फिफ्टी सिक्स, आ गया सिक्सटी एट। ये तो हो गया प्रोग्राम, एडिशन का प्रोग्राम आपने बना दिया, क्यों नहीं बना सकते आप, बन गया एडिशन का। हाँ आप चाहते तो एक मेमोरी और बनाते यहाँ पे इंट जेड नाम की, और उसमें रख देते एक्स प्लस वाई, और बाद में जेड को भी प्रिंट करा देते तो भी चलता, लेकिन एक मेमोरी ज़्यादा बनानी पड़ती और एक मेमोरी ज़्यादा कंज्यूम हो जाता।
देखे ऐसा होता। इसलिए अब इतना ही मेन चीज आपको मुझे ये बताना है, मुझे शुरू करना है फंक्शंस। फंक्शंस क्या होता है, क्योंकि हमें जल्दी जल्दी आगे जाना है, बहुत ज़्यादा समय इसमें नहीं बिताना है, तो थोड़ा स्पीड में बढ़ाऊंगा। स्टार्टिंग में अभी थोड़ा स्लो पढ़ा रहा हूँ, लेकिन बाद में बदलूंगा। अब, अब एक जो टॉपिक हमें पढ़ना है उसका नाम है फंक्शंस। मैं आपको बताता हूँ फंक्शंस, ये जो हमारा अगला टॉपिक है। अब ये फंक्शंस होता क्या है इसके बारे में हम समझेंगे अभी कि आखिर में फंक्शंस क्या है। फंक्शन मैं आपको बताता हूँ, चेक कर रहा था चल रहा है ना। फंक्शंस में क्या करना है, सबसे पहली बात तो जैसे कि आपने मेन लिखा हुआ था अभी आपके प्रोग्राम में, ऐसे अगर आपने प्रोग्राम में ही बताता हूँ, ज़्यादा आसान हो जाएगा मेरे लिए। समझ लो आपके प्रोग्राम में कुछ भी नहीं लिखा, स्लैश स्टार स्टार स्लैश सब कमेंट दे दिया, देख लो पूरा खाली है मेन। अगर आपने लिख दिया यहाँ पे आ, अमित, उसके आगे दो ब्रैकेट्स और semi colon, get C H लिखा था, दो ब्रैकेट्स और सेमी कोलन लिखा था, क्या लगता है ये रन करूंगा तो एरर आ सकती है? आ सकती है एरर, और आएगी ही। क्यों? क्योंकि गेट सी एच के बारे में पहले से बताया हुआ है, अमित के बारे में पहले से नहीं बताया, बी जान स्ट्रोस्ट्रप ने नहीं बताया। हाँ, लेकिन उन्होंने या फिर उनके जो डेवलपर्स थे उन्होंने गेट सी एच के बारे में बताया हुआ है, अमित के बारे में उन्होंने नहीं बताया। उन्होंने लेकिन हमें मौका दिया है कि अगर मैं नहीं बता पाया जिन चीज़ों को, आप बता सकते हो, लेकिन आप बताओगे तो दुनिया में हर यूज़र नहीं यूज़ कर पाएगा, आप ही यूज़ कर पाओगे उसको। उस अमित नाम के फंक्शन को अगर आप बनाना चाहते हो तो बना सकते हो, लाइब्रेरी फाइल में भी बना सकते हो जिधर गेट सी एच बनाया गया है उसके आजू बाजू में, या फिर प्रोग्राम में भी बना सकते हो कहीं जगह देख के अपने लिए। चलो मैंने जगह यहाँ देखी, यहाँ लिख देता हूँ अमित, उसके आगे दो ब्रैकेट्स। अब इसके बारे में बताना है तो curly bracket start, curly bracket close, ऐसे। अब मैं बोलता हूं अमित का मतलब देखो क्या, सी आउट अमित का मतलब है हेलो अमित, बस सेमी कोलन। तो अब अगर इसे रन करूं तो देखो क्या होता है, और आप देख सकते हो हेलो अमित दिखाई दे रहा है। और अगर मैं ये लाइन यहाँ से हटा दूं और इसको प्रोग्राम को छोटा कर दूं, आपको प्रोग्राम भी अच्छे से दिख पाए। अब अगर मैं रन करूं तो कुछ भी प्रिंट नहीं होगा, क्योंकि कंपाइलर को सिखाया गया है जाओ मेन के अंदर की लाइन को चलाओ। आया मेन के अंदर कुछ मिला उसे? नहीं, तो कुछ नहीं चला। मैं उसे बोला अमित को जाओ चलाओ, मेन के अंदर आया कंपाइलर। फिर आपने बोला नहीं तो वो किसी की नहीं सुनता, डायरेक्ट आता है मेन के अंदर। <clears throat> Main के अंदर उसे बोला जा रहा है जाओ अमित नाम के फंक्शन को चलाओ, तो 10 से डायरेक्ट गया 4 पे, 4 5 6 7 चलाया, फिर आया 10 पे, उसके आगे फिर लिख दोगे अमित, तो फिर 4 5 6 7 को चलाने चला जाएगा ऊपर। उसको बोलोगे जाओ फिर से चला के लाओ, चला के आओ, जाओ फिर से एक बार और चला के आओ अमित को। लेटर्स कैपिटल लेटर्स मत करना, फंक्शन का जो नाम है वही लिखना पड़ेगा। ये गया, hello Amit, hello Amit, hello Amit, चला के आया 3 बार। देखिए मतलब आप उसको भेजोगे तो जाएगा वो। हाँ, लेकिन अगर आपने इधर लिखा होता एंड एल, तो इससे क्या होता, तो तीनों हेलो अमित नई नई लाइन पे दिखाई देता, पहली बार हेलो अमित, दूसरी बार। तो जब फंक्शन को कॉल किया जाता है फंक्शन बस तभी चलता है। यही मैंने <clears throat> ये फंक्शन को कॉल किया, ये मैंने फंक्शन को बनाया, ये मैंने फंक्शन को कॉल किया। क्या फंक्शन को बनाने के लिए इसको बोला क्या जाता है, जो फंक्शन बनाया जाता है फंक्शन डेफिनेशन बोला जाता है इसे। हाँ, इसको क्या बोला जाता है, इसको फंक्शन कॉल बोला जाता है। जब आप किसी फंक्शन को डिफाइन करते हो, किसी के बारे में बताते हो, तो उसको डेफिनेशन ही बोला जाएगा ना। इसको क्या बोला जाएगा, फंक्शन कॉल। तो फंक्शन कॉल करना अलग बात है, फंक्शन डिफाइन करना अलग बात है। <clears throat> एक जवाब और दो, अगर मैंने फंक्शन डिफाइन नहीं किया है तो कॉल कर सकता हूं, और अगर मैंने फंक्शन डिफाइन किया है तो कॉल नहीं किया तो चलेगा? चलेगा ना, को क्यों एरर आएगी? आपने सिर्फ डिफाइन करके छोड़ दिया। गेट सी एच के बारे में भी तो बता के छोड़ दिया गया है, नहीं यूज करोगे तो नहीं चलेगा क्या? चलेगा ना। वैसे ही आप कोई फंक्शन बना के छोड़ दोगे, आपको यूज करना है कि नहीं ये तो मेन के अंदर बताना पड़ेगा। अगर आपसे मान लेते हैं इस फंक्शन के अंदर 1000 लाइन लिखी हुई है, 1000 लाइन, और मेन के अंदर कुछ नहीं लिखा, आपसे पूछा जाए बताओ आउटपुट स्क्रीन पे क्या दिखेगा, आप बोल देना कुछ नहीं। मेन को ही चेक करना, मेन में क्या लिखा है वो देख लो जाके, मेन में कुछ नहीं लिखा बोल दो कुछ नहीं प्रिंट होगा, बात खत्म। ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है, बहुत कंफ्यूजन हो जाता नहीं तो। और इस तरीके से हम क्या एक ही फंक्शन बनाया जा सकता है क्या? नहीं, कई फंक्शंस बनाए जा सकते हैं। अजय बन गया दूसरा, विजय बन गया तीसरा। देख रहे हो कैसे फंक्शन बन रहे हैं। हाँ, लेकिन यहाँ पे कॉल करना पड़ेगा अजय को, भले खाली रखो चलेगा, लेकिन बनाना है। विजय, देखिए ये हो गया। अभी इसे रन करता हूं, खाली रखा है इसलिए कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन चला। लेकिन अगर आपने ये बनाया ही नहीं होता और अब रन करते इसको तो एरर आ रही है। देखो आई एरर। हाँ, कुछ पूछना है?
अंदर लिखने से क्या होगा?
किधर अंदर, मतलब किसके अंदर बोल रहे हो? मेन के अंदर फंक्शन को डिफाइन नहीं किया जाता, <clears throat> फंक्शन को सिर्फ कॉल किया जाता है, इसीलिए डिफाइन मेन के फंक्शन है ना वो, तो फंक्शन के बाहर ये भी एक फंक्शन ही है, ये भी एक फंक्शन ही है। पहला फंक्शन एक अमित, अजय, मेन, मुकेश, सुरेश, आशीष, ऐसे फंक्शंस है। तो कंपाइलर सिर्फ किसको चलाता पता? मेन को। उसे वहां से ही सिखा के भेजा गया है, जाओ दस दुकानें मिलेंगी लेकिन एक दुकान है मेन नाम की, उसके पास ही जाना, उधर ही जाएगा। हाँ, मेन वाले ने भेज दिया जाओ उस दुकान पे, तो जाना पड़ेगा ही, फिर वो दूसरे पे जाएगा, लेकिन वापिस से इधर आ रहा है वो, और फिर अपने घर जा रहा है, ऐसा उसका मतलब है। तो फंक्शंस यही होते हैं, इसे ही फंक्शन बोला जाता है। फंक्शन बहुत आसान है, मैं इसको अपने अगले पार्ट में कल बताऊंगा और डिटेल में। फंक्शन को ही कंटिन्यू करना है, डिटेल में सीखना है, और फंक्शन को किस तरीके से यूज़ किया जाता है, फंक्शन के पहले वॉइड क्यों लिखा जाता है या फिर इंट क्यों लिखा जाता है, ये सब चीज़ें हमें समझनी है आगे। रिटर्न कीवर्ड क्या होता है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें कल फिर नाइन फोर्टी को हम शुरू करेंगे। किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हो। ऑनलाइन वाले मैं भी बहुत सारे होंगे, पता नहीं, तो थे ऑनलाइन भी स्टूडेंट्स थे, थर्टी नाइन लोग थे अपने, और भी कोई ज्वाइन, वैसे भी दो ही तीन दिन तो लेना है मुझे, उसके बाद तो हमारा टीम्स पे ही होने वाला है क्लास, जो हमारा टीम्स है उस पर दो तीन दिन मैं उस पर ले लेता हूँ। हाँ, और किसी को कुछ पूछना है क्या? ऑनलाइन वाले सिर्फ दो दिन नहीं पूछ पाओगे कुछ, लेकिन ऐसे इसमें आप मैसेज से पूछ सकते हो। कोई डाउट है तो आप मुझे कॉल करके पूछ सकते हो कभी भी, और किसको कुछ भी रहा पूछ सकता है। ठीक है, चलो फिर बाय सबको, बाकी हम अपने अगले लेक्चर में देखते हैं।